पार्टी से कुछ सीटों की मांग भी यहाँ पर की गई थी, लेकिन सीटों के चलते ही कांग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच में मध्य प्रदेश में एक बड़ा टकराव हमने
चाहती है ताकि आने वाला जो उपचुनाव हो उसमें कहीं ना कहीं आकाश आनंद एक बड़ी भूमिका निभाते हुए नजर आए, क्योंकि यहाँ पर मायावती को या bsp को बहुत ज़रूरत है कि उनके कुछ प्रत्याशी
किसी के साथ गठबंधन नहीं करेंगे। यहाँ पर जब एनडीए से गठबंधन करने की बात कही गई थी तो उन्होंने उन्होंने साफ ये जवाब दिया।
नमस्कार, मैं आश्रुति वोहरा और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। आपका बहुत बहुत स्वागत हमारे इस खास प्रोग्राम सियासी पंचनामा में। बात करने जा रहे हैं मायावती के बारे में। मायावती इस बार हरियाणा में इनेलो के साथ गठबंधन कर चुकी हैं। आकाश आनंद जो उनके भतीजे हैं, उनके हाथ में एक बार फिर से बसपा की कमान सौंप चुकी हैं, राष्ट्रीय संयोजक बना चुकी हैं। इतने लंबे समय से आकाश आनंद को पद तो वापस मिल गया था, लेकिन आकाश आनंद जमीनी स्तर पर उतरकर अभी तक भी चुनावी रैलियों की शुरुआत करते नहीं नजर आ रहे थे। लेकिन अब हाल ही में ही हरियाणा में जो आगामी विधानसभा चुनाव है, उससे पहले मायावती ने अपने भतीजे आकाश आनंद के संग एक तरह से कहें तो हरियाणा में अब चुनावी रैलियां करना शुरू कर दिया है। ये चुनावी रैलियों की जो शुरुआत है वो कहीं ना कहीं हो चुकी है, लेकिन अब इससे जो आप देखें कहीं ना कहीं जो पूरा सियासी समीकरण है वो बदलता नजर आ रहा है। कयास इस बात के लगाए जा रहे हैं कि मायावती हरियाणा में उतर चुकी हैं चुनावी मैदान में, तो क्या chandrashekhar azad जो मायावती को बहनजी बहनजी करके पुकारते हैं, क्या मायावती का खेल हरियाणा में बिगाड़ते नजर आएंगे या नहीं? ये बड़ा सवाल लगातार खड़ा हो रहा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में इस बार chandrashekhar azad का जो दबदबा है वो साफ तौर पर नजर आ रहा है। इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे। हमारे न्यूज रूम में तमाम सहयोगी हमारे साथ मौजूद है। अमन सर के पास चलेंगे। सर, हरियाणा में मायावती आकाश आनंद के साथ अब आप देखिए चुनावी जनसभाएं करना शुरू कर चुकी हैं, इनेलो के साथ गठबंधन है, कहीं ना कहीं chandrashekhar azad मायावती के साथ नहीं है, लेकिन बनाम की स्थिति अब बनते, बनती नजर आ सकती है। क्या हरियाणा में खेल बिगाड़ते नजर आएंगे?
देखिए, पहली बात तो आकाश आनंद को लेकर है कि बहुत दिनों के बाद वो एक तरीके से इस चुनावी कह सकते हैं जनसभा को संबोधित करते हुए नजर आते हैं। आप देखिए, इससे पहले जब उन्होंने जिस तरह की भाषा का प्रयोग किया था उसके खिलाफ खुद मायावती ने एक्शन लेते हुए कहा था कि भाई अभी आप घर बैठिए, अभी ज़रूरत नहीं है आपकी और अब आप सीखिए, और उसके बाद कहीं जाकर अब वो एक्टिव होते हुए नजर आते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर असर पड़ता हुआ नजर आएगा। देखिए, अगर हरियाणा की बात करें तो ऐसा कभी रहा नहीं है कि bsp की वहाँ पर कोई बहुत अच्छी पकड़ रही हो। आप देखिए, अगर पूर्व में भी हम देखें तो चार से पाँच सीटें अब तक उनको कुल मिलाकर मिली हरियाणा में, लेकिन हरियाणा के सहारे कहीं ना कहीं आकाश आनंद की वापसी मायावती कराना चाहते चाहते ताकि आने वाला जो उपचुनाव हो उसमें कहीं ना कहीं आकाश आनंद एक बड़ी भूमिका निभाते हुए नजर आए, क्योंकि यहाँ पर मायावती को या bsp को बहुत ज़रूरत है कि उनके कुछ प्रत्याशी चुनाव में यहाँ पर जीतते हुए नजर आ जाए। लेकिन साथ में bsp और वर्सेज अगर हम दलित वोट बैंक की बात करें तो यहाँ पर उनके सामने आज़ाद भी खड़े हुए नजर आते हैं। तो यहाँ मायावती के लिए किला फतेह करना उतना आसान नहीं रहने वाला, लेकिन देखिए रणनीति बनाकर काम करना पड़ेगा, अपने आप को फिर दोबारा एक्टिव करना पड़ेगा, क्योंकि मायावती से बड़ा चेहरा उत्तर प्रदेश में दलित लिहाज से अगर सोचा जाए तो कोई दूसरा है नहीं। तो ऐसे में आज़ाद के मुकाबले अगर मायावती पूरी तरह से आक्रामक होकर और आकाश आनंद अगर पूरी तरह से अगर कह सकते हैं जनसभाओं में नजर आते हैं तो यहाँ पर खेल बिगाड़ सकते हैं और अपने अपने लिए खेल बनाते हुए नजर आ सकते हैं। क्योंकि लगातार ये बात भी कही जा रही है कि भाई मायावती बीजेपी की बी टीम बनकर काम कर रही हैं और लगातार मायावती ने इस बात से इनकार किया है कि वो ना बीजेपी के साथ है, ना कांग्रेस के साथ है, ना सपा के, बल्कि वो अपने भरोसे कहीं ना कहीं bsp को आगे बढ़ाना चाहती हैं। लेकिन जिस तरह से पार्टी का उनका हशर नजर आता है वो ये आप देखकर कहीं ना कहीं हैरान जरूर होंगी कि जिस उत्तर प्रदेश में उनकी पार्टी ने पूर्ण बहुमत के साथ में सरकारें चलाई हैं, वहां पर उनके हिस्से में अगर एक विधायक आता है और एक भी एमपी अगर उनको नहीं मिलता है तो ये जाहिर बात है कि उनके लिए सोच का विषय जरूर है। हो सकता है कि आकाश आनंद के सहारे अब यहाँ से bsp अपने नैया को पार लगाने के बारे में सोचे, मायावती भी आकाश आनंद को बढ़ा, आगे बढ़ाती हुई नजर आ जाए।
मायावती आकाश आनंद को आगे बढ़ाती नजर आ रही हैं। इसी के चलते इस बार हरियाणा में कहीं ना कहीं गठबंधन हुआ है। आप देखिए तीसरी बार इनेलो के साथ गठबंधन होना हरियाणा जैसे राज्य में जहां पर पहले ही भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है वो कहीं ना कहीं गिरती नजर आ रही है। बात करेंगे नाजमीन से। नाजमीन, क्या देख रही हैं आप हरियाणा में कहीं ना कहीं गठबंधन मायावती का? आजाद आने वाले समय में हरियाणा में कहीं ना कहीं चुनावी बिगुल फूक सकते हैं। आजाद पहली बड़ा ऐलान कहीं ना कहीं कर चुके हैं कि अब मैं हरेक राज्य में अपने प्रत्याशियों को विधानसभा चुनाव के लिए उतारता नजर आऊंगा। चुनावी बिगुल मायावती कहीं ना कहीं फूक चुकी है। क्या रणनीति आपको लगती है आकाश आनंद की वापसी की क्या बड़ी वजह हो सकती है?
देखिए, बसपा सुप्रीमो की बात करें तो वो हमेशा से सिर्फ उत्तर प्रदेश तक सीमित नहीं रहती हैं। इससे पहले भी लोकसभा का चुनाव हो या विधानसभा का चुनाव हो, मायावती दूसरे राज्यों में भी पैर पसारती हुई नजर आती है। ना सिर्फ उत्तर प्रदेश की बसपा पार्टी की बात की जाए, समाजवादी पार्टी का भी देखा जाए तो दूसरे राज्यों में चुनाव लड़ती हुई नजर आई है। जैसे कि 2023 में बात करें तो मध्य प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने चुनाव लड़ने का ऐलान तो किया, लेकिन कांग्रेस पार्टी से कुछ सीटों की मांग भी यहाँ पर की गई थी। लेकिन सीटों के चलते ही कांग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच में मध्य प्रदेश में एक बड़ा टकराव हमने देखा था, जिस वजह से ये भी कहा गया कि आखिरकार क्या जो इंडिया गठबंधन बना है वो किस आधार पर बना है, क्या इंडिया गठबंधन सिर्फ राज्य तक सीमित है, आप ये गठबंधन देशव्यापी रूप में नहीं देखते हैं। तो ऐसे में देखा जाए तो लोकसभा चुनाव में इसका बदलाव हुआ। लोकसभा चुनाव में सभी पार्टियां राज्यों में गठबंधन के साथ चुनाव लड़ती हुई नजर आई। चाहे आप उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और समाजवादी पार्टी को देख लीजिए, चाहे आप दिल्ली में आम आदमी पार्टी कांग्रेस पार्टी को देख लीजिए। लेकिन अब फिर से विधानसभा चुनाव को लेकर दूसरे राज्यों में पैर पसारती हुई उत्तर प्रदेश की पार्टियां तो नजर आ रही हैं, लेकिन अकेले चुनाव लड़ने को लेकर भी देखी जा रही है। लेकिन मायावती जो लोकसभा में गठबंधन नहीं करती हुई दिखाई दी थी, वो हरियाणा में गठबंधन करती हुई नजर आती हैं। लेकिन इंडियन नेशनल लोक दल के साथ ये गठबंधन पहली बार नहीं है, इससे पहले भी दो बार मायावती इंडियन नेशनल लोकदल के साथ गठबंधन कर चुकी है। लेकिन हरियाणा में मायावती द्वारा कोई सीट यहाँ पर जीती नहीं गई है। जो फायदा यहाँ पर इंडियन नेशनल लोक दल को गठबंधन की तरफ से होना चाहिए था वो बसपा इंडियन नेशनल लोकदल को नहीं दिला पाई। अब भी यही दावा किया जाता है आकाश आनंद के जरिए, मायावती के जरिए कि अगर हरियाणा में ये गठबंधन चुनाव जीतता है तो मुख्यमंत्री के रूप में हम अभय चौटाला को आगे करेंगे।
जी। बिल्कुल।
लेकिन गठबंधन से पहले अभी सीट शेयरिंग को लेकर फॉर्मूला तय होगा, क्या उस पर सहमति बनती हुई नजर आएगी?
हम्म।
गठबंधन तो आपने कर लिया। आकाश आनंद उत्तर प्रदेश के बाद हरियाणा में सक्रिय होते हुए नजर आ रहे हैं। मायावती के साथ जब गठबंधन को लेकर मीटिंग होती है उसमें नजर आते हैं।
जी।
आकाश आनंद की बात करें तो वो हर तरीके से हरियाणा में अब अपनी मजबूती को दिखाने की कवायद में लग चुके हैं।
हम्म।
लेकिन अगर हम chandrashekhar azad की बात करें तो chandrashekhar azad एक उभरता हुआ चेहरा है जो सदन के अंदर दलितों की आवाज को उठाते हुए नजर आते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब उत्तर प्रदेश में कई ऐसे मुद्दे उठाए गए जहां पर chandrashekhar azad ने योगी सरकार को घेरने का काम किया हो, चाहे महिलाओं के साथ छेड़छाड़ का विषय हो, चाहे फिर नजूल विधायक हो, चाहे फिर आरक्षण का मुद्दा हो, chandrashekhar azad ने मुद्दा तो उठाया, लेकिन अब दिल्ली में राजनीति कर रहे हैं तो आप देखिए chandrashekhar azad विधानसभा चुनाव दिल्ली में भी लड़ते हुए नजर आ सकते हैं उनकी पार्टी, और उत्तर प्रदेश के उपचुनाव भी लड़ते हुए chandrashekhar azad की पार्टी नजर आएगी।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
तो हरियाणा हो, मध्य प्रदेश हो, जहां भी विधानसभा चुनाव होगा chandrashekhar azad भी चाहेंगे कि उनकी पार्टी का विस्तार हो, क्योंकि हर पार्टी चाहती है कि राष्ट्रीय स्तर की पार्टी बन जाए। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में चुनाव जीतने के बाद, पंजाब में चुनाव जीतने के बाद यहाँ पर मांग राष्ट्रीय स्तर की कर दी थी और आज राष्ट्रीय स्तर की पार्टी आम आदमी पार्टी है। ऐसे में कवायद chandrashekhar azad की भी होगी कि तमाम राज्यों में चुनाव जीतकर एक बड़े लेवल पर अपनी पार्टी का विस्तार कर सके।
कहीं ना कहीं chandrashekhar azad इसी तैयारी में है कि एक बड़े स्तर पे अपनी पार्टी का विस्तार करते नजर आए। लेकिन वही chandrashekhar azad की अगर बात करें तो हरियाणा में क्या chandrashekhar azad मायावती का खेल बिगाड़ते नजर आ सकते हैं? शालिनी से अगला सवाल लेंगे। शालिनी, क्या लगता है, क्या मायावती इस समय इनेलो के साथ जा चुकी हैं? आप देखिए तीसरी बार गठबंधन कहीं ना कहीं हो गया। जेजेपी का गठबंधन अभी किसी के साथ नहीं है। दुष्यंत चौटाला अभी भी कहीं ना कहीं अपनी साख जो है वो जमाने का प्रयास कर रहे हैं। कांग्रेस हालांकि आप देखें कहीं ना कहीं भूपेंद्र हुड्डा लगातार प्रयास तो इस बात का कर रहे हैं कि जेजेपी के साथ गठबंधन हो सके। क्या आजाद वो फायदा लेते नजर आएंगे?
देखिए, जिस तरीके से मायावती इनेलो के साथ गठबंधन करती हैं हरियाणा में, तो इस ये कह सकते हैं कि मायावती को इस बात का तो एहसास हो गया है कि अगर वो उत्तर प्रदेश में भी चुनावी मैदान में अगर उतरती हैं तो उन्हें किसी न किसी के साथ ही उतरना पड़ेगा, अकेले अपने दम पर वो जीत हासिल नहीं कर पाएंगी। अब यहाँ पर chandrashekhar azad ravan की बात की जाए तो वो पहले ही ऐलान कर चुके हैं, वो किसी के साथ गठबंधन नहीं करेंगे।
हम्म। हम्म।
यहाँ पर जब एनडीए से गठबंधन करने की बात कही गई थी तो उन्होंने उन्होंने साफ ये जवाब दिया था कि अगर एनडीए की ओर से उन्हें प्रधानमंत्री बनाने का भी ऑफर दिया जाएगा तो भी वो एनडीए में शामिल नहीं होंगे।
जी।
तो आप देख सकते हैं आश्रुति कि किस तरीके से chandrashekhar azad ने सभी के साथ गठबंधन करने के लिए साफ तौर पर इनकार कर दिया है, क्योंकि आम चुनावों में वो इंडिया गठबंधन के साथ यहाँ पर अपना गठबंधन करना चाह रहे थे। लेकिन akhilesh yadav जो है उनका ये कहना था कि आप चुनावी मैदान में उतरिए, लेकिन अब जब आ, किसी भी सीट से अगर मैदान में उतरेंगे समाजवादी पार्टी के चुनाव चिन्ह से मैदान में उतरेंगे। तो chandrashekhar azad ने साफ तौर पर कह दिया था कि मेरे नाम में ही आज़ाद आता है और मैं आज़ादी के साथ चुनाव लड़ूंगा। अगर मैं एक सीट पर भी मैदान में उतरूंगा तो मैं मेरे पार्टी के चुनाव चिन्ह से उतरूंगा, ना कि समाजवादी पार्टी के चुनाव चिन्ह से। तो ऐसे में आश्रुति यही कहा जा सकता है कि जिस तरीके से मायावती को एहसास हुआ है कि उनकी पार्टी अब डूबती हुई नजर आ रही है, तो उसको कहीं ना कहीं सही करने के लिए मायावती ने हरियाणा में गठबंधन करने के तहत यहाँ पर चुनावी मैदान में उतरी हैं। लेकिन chandrashekhar azad अभी अपने बयान पर अडिग हैं और ऐसे में यही कहा जाएगा कि हाल फिलहाल में तो वो किसी के साथ गठबंधन करते हुए नजर नहीं आएंगे।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं मायावती किसी के साथ, या फिर यूं कहें कि इस बार हरियाणा में तो मायावती गठबंधन कर चुकी हैं, पार्टी की साख को मजबूत करने का प्रयास कर रही है, लेकिन chandrashekhar azad क्या गठबंधन करते नजर आएंगे हरियाणा में? क्या अपनी चुनावी साख को जमाते नजर आएंगे? पार्टी का राष्ट्रीय स्तर पर विकास करते नजर आएंगे या नहीं? फिलहाल अब आप इस पर क्या कहेंगे, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए next9news। धन्यवाद।